आज कैलेंडर ईयर 2023 का अंतिम दिन और आज से ठीक तीन महीने बाद फाइनेंशियल ईयर 23-24 का अंतिम दिन होगा, जिस दिन फाइनेंशियल ईयर 23-24 में हुए आय पर लगने वाले टैक्स को अंतिम रूप दिया जाना होता है। अब सवाल यह है कि क्या हमें पूरे फाइनेंशियल ईयर के दौरान जो भी इनकम हुई है और उस पर जो टैक्स लायबिलिटी बनती है उसे फाइनेंशियल ईयर के अंतिम दिन ही दिया जाना चाहिए या नहीं? यदि हाँ तो कोई बात है जो कि नहीं होना चाहिए, लेकिन यदि नहीं होना चाहिए तो क्या होना चाहिए? इसका मतलब यदि नहीं है तो निश्चित रूप से हमें Advance Tax पे करना चाहिए। और आज हम चर्चा करेंगे उसी Advance Tax की जिसे इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 147, 208 और कुछ अन्य सेक्शंस में उसको डिफाइन किया गया है। और आज की चर्चा में सबसे पहले हम बात करेंगे Advance Tax की कि Advance Tax आखिर होता क्या है। दूसरी बात करेंगे who should pay, किस किस किन किन को Advance Tax पे करना जरूरी है, मैंडेटरी है as per income tax act. फिर बात करेंगे कौन कौन से क्लास हैं जिसको Advance Tax पे करना जरूरी नहीं है। उसके बाद हम बात करेंगे कि हमें कब और कितना Advance Tax पे करना चाहिए। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि Advance Tax क्या है। जैसे कि नाम से पता चलता है कि हमें इस टैक्स को एडवांस में पे करना होता है। So we can say that it should be paid in advance instead of lump sum payment at. इसका मतलब payment in instalment as per due dates, मतलब लमसम में पे ना करें, इंस्टॉलमेंट में पे करें। अब पे कब करना है एज पर ड्यू डेट्स, जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे। Advance tax is also known as as pay tax as you earn. इसका मतलब जब आपका अर्निंग हो उसी टाइम जो टैक्स पे करेंगे, ये उस तरह से भी कहा जाता है कि वो एडवांस हुआ, because final of the tax would be on thirty first March of the next year. Financial year के अंतिम दिन ही ये लायबिलिटी फिक्सेस लायबिलिटी बनती है पूरी, लेकिन बोलते हैं कि as you earn you pay tax. इसके बाद चर्चा करते हैं हम कि किस किस क्लास ऑफ इनकम अर्नर को ये पे करना चाहिए। तो सबसे पहला है जो सैलरीड क्लास है उनको पे करना चाहिए, जो फ्रीलांसर्स हैं उनको पे करना चाहिए, और जो बिजनेस इनकम जिनका है उनको भी पे करना चाहिए। इसका मतलब जैसा कि आप जानते हैं कि इनकम के पाँच हेड्स होते हैं, salary, rent from house, capital gain, business professionals और अदर सोर्स। इसका मतलब यदि किसी का capital gain हुआ है उसको Advance Tax पे नहीं करना होता। किसी का रेंटल इनकम है उसको एडवांस पे नहीं करना पड़ता, और किसी का अदर सोर्स से भी इनकम है उसको भी Advance Tax पे नहीं करना होता। लेकिन इन तीनों को जो सैलरीड क्लास हैं, फ्रीलांसर हैं और बिजनेसेस हैं, उनको Advance Tax पे करना चाहिए as per income tax act. लेकिन there are certain conditions, वो कंडीशंस ये हैं कि ये तीनों क्लास तभी Advance Tax पे करेंगे यदि उनकी एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी एक फाइनेंशियल ईयर में दस हजार या उससे अधिक है। इसका मतलब किसी का नौ हजार या साढ़े नौ हजार, नौ हजार नौ सौ निन्यानवे, निन्यानवे रुपए यदि किसी की टैक्स लायबिलिटी बनती है और they fall within this, uh, class mean salaried, freelancer या बिजनेस, उनको Advance Tax पे नहीं करना है। लेकिन यदि आपकी एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी एक फाइनेंशियल ईयर में दस हजार बनती है और, और आ-, आप इन तीनों क्लास में से किसी क्लास से बिलोंग करते हैं तो आपको इनकम टैक्स प्रोविजंस के हिसाब से Advance Tax आपको पे करना चाहिए। अब तीसरी बात, who should not pay advance tax, किसको Advance Tax पे नहीं करना। जैसे मैंने पहले बताया, capital gain में Advance Tax नहीं होता, अदर सोर्स में Advance Tax नहीं होता और रेंटल इनकम में एडवांस सोर्स नहीं होता। लेकिन there are certain class of people जो कि जो तीन कैटेगरी हैं, सैलरीड क्लास, फ्रीलांसर और बिजनेस में, उसमें होते हुए भी उनको Advance Tax पे करने की जरूरत नहीं है। और उनमें से एक क्लास है, एक क्लास में only class is the senior citizen. इसका मतलब ये कहते हैं केवल इसको आइसोलेशन में देखें तो इससे लगता है कि सीनियर सिटीजन को Advance Tax पे नहीं करना पड़ता, even they are earning the income through pension, जो कि सैलरी के ग्रुप में आता है। लेकिन इसमें कुछ कंडीशंस हैं और इस बारे में लोगों को एक आम कंफ्यूजन है या मिथ कह लें या बिटवीन द लाइंस लोग नहीं पढ़ते हैं, वो सिंपली कहते हैं कि सीनियर सिटीजन को Advance Tax पे नहीं करना पड़ता। ये बात सच है लेकिन पूरी तरह से सच नहीं है। उन सीनियर सिटीजन्स को Advance Tax पे नहीं करना होता है जिनका कि कोई भी इनकम बिजनेस या प्रोफेशन से ना हो। फॉर एग्जाम्पल, कोई रिटायर्ड पर्सन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, उनको पेंशन मिलता है and that pension would come under the head of salary. इसका मतलब उसको वो सैलरी इनकम है और वो कहीं लेक्चर देते हैं, कुछ उनके प्रोग्राम्स होते हैं और उसमें जो उनका इनकम होता है that would come under professional income. और यदि ऐसा है उन सीनियर सिटीजन का यदि आपका दस हजार या उससे अधिक आपकी टोटल टैक्स लायबिलिटी बनती लगती है तो आपको पे करना चाहिए। इसका सिंपल मतलब यदि वो सीनियर सिटीजन जिनका प्रोफेशनल इनकम या बिजनेस इनकम है और दस हजार से अधिक एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी बनती है उनको पे करना चाहिए। अदरवाइज सीनियर सिटीजन को केवल सैलरी का है इनकम तो उनको पे करने की जरूरत नहीं है। अब एक और क्लास है जिसे कि Advance Tax पे नहीं करना पड़ता, वैसे प्रोफेशनल, जैसे हमने, अ, इसके पहले वाले स्लाइड में बताया कि जो बिजनेस इनकम या प्रोफेशनल इनकम है उनको Advance Tax पे करना चाहिए, लेकिन उसमें एक फ्लू, अ, क्लॉज एक्सेप्शंस हैं कि यदि वो प्रोफेशनल सुविधाएं लेता है अंडर प्रिजम्पटिव इनकम, प्रिजम्पटिव taxation की सुविधाएं लेता है अंडर सेक्शन 44 AD और 44 ADA, यदि इसकी सुविधा लेता है तो इस केस में भी इवन इफ उनका एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी 10,000 से अधिक बनता है तो फिर भी उनको ये पे नहीं करना होगा। तो ध्यान रखें, इसके प्रिजम्पटिव इनकम के बारे में यदि आपको जानकारी है तो अच्छी बात है, और यदि इसके बारे में और जानना चाहते हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में जाके इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। अब सवाल होता है कि चूंकि, अ, वो बिजनेस या प्रोफेशनल्स, बिजनेसमैन और प्रोफेशनल्स जो प्रिजम्पटिव इनकम का अंडर सेक्शन 44 AD और 44 ADA, अ, एडवांटेज लेते हैं, सुविधा लेते हैं, इस प्रोविजन का फायदा लेते हैं, तो उनको आखिर पे कब करना चाहिए? तो उनको, उनके लिए प्रोविजन है कि उनको एक इंस्टॉलमेंट में ऑन और बिफोर 15 मार्च उनको टोटल टैक्स जितना बनता है वो उनको पे कर देना चाहिए। अब सबसे आखिरी और सबसे important, when and how much to pay, हमें Advance Tax कब और कितना पे करना चाहिए। सबसे पहला, हमें ये क्वार्टरली पे किया जाता है और सबसे पहला क्वार्टर में ऑन और बिफोर फिफ्टींथ जून को हमें Advance Tax पे करना चाहिए। और कितना करना चाहिए, जितना एस्टिमेटेड <coughs> सॉरी जितना एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी बनती है उसका 15% आपको 15 जून तक जमा कर देना चाहिए। फिर द नेक्स्ट क्वार्टर में आपको 15 सितंबर तक जमा करना होगा और अप टू सितंबर, 15 सितंबर टोटल जितनी टैक्स लायबिलिटी बनती है उसकी 45% तक आपको जमा करना पड़ेगा। इसका फॉर एग्जाम्पल, यदि आपने 15% जमा करा दिया है फर्स्ट क्वार्टर में, तो सेकेंड क्वार्टर में 30% और 30% इस क्वार्टर का और 15% जो प्रायर किया है वो मिला के 45%, अ, बाय 15 सितंबर हो जाना चाहिए। द थर्ड क्वार्टर में ये होंगे 15 दिसंबर तक और 15 दिसंबर में टोटल जो अमाउंट होगा paid of the tax liability that would be 75%। अब देखना ये पड़ेगा, अब ये चूंकि, अ, 15, 45, 75 में चेंज हो सकता है, बिकॉज आपने, आपका कोई प्रोफेशनल इनकम है और आपने सोचा कि हमारा कुछ और टैक्स लायबिलिटी बनेगी और उसके हिसाब से 15% दे दिया, लेकिन सेकेंड क्वार्टर में हो सकता है कि आपका एस्टिमेटेड टैक्स लायबिलिटी और बढ़ जाए या कम हो जाए। सो कहते हैं कि अप टू 15 सितंबर, 15 दिसंबर, 15 जून जो भी बनता है आपका, उसमें यदि 15 सितंबर की बात है तो जितनी टैक्स लायबिलिटी आपके इस डेट तक लगती है बनता है उसका 45% हो जाना चाहिए। 15 सितंबर तक वो 75% हो जाना चाहिए और by 15 March total tax liability जितनी ही बनती है आपको 100% आपको 15 मार्च तक जमा करा देना चाहिए। और यदि ये आप इन ड्यू डेट के साथ, इन ड्यू डेट और, और ड्यू अमाउंट आप Advance Tax के रूप में आप नहीं जमा करते हैं गवर्नमेंट एक्सचेकर में, तो you are liable Liable to be penalized by the income tax department. One more thing that I would like to draw your kind attention कि यदि आप सैलरीड क्लास हैं और आपको लगता है कि आपने कभी Advance Tax पे नहीं किया, जनाब ऐसा नहीं होता। यदि सैलरीड क्लास हैं तो जो आपका TDS आपका एम्प्लॉयर करता है, that TDS would be treated as the advance tax, और वो TDS आपका एम्प्लॉयर जो on your behalf government exchequer में जमा करता है। सो TDS जो होता है वो भी Advance Tax ही है। TDS आप जो पे करता है वो आपके बिहाफ में जमा कराता है। यदि आप सैलरीड क्लास हैं तो आपका एम्प्लॉयर जमा करता है। यदि आप किसी इंस्टीट्यूशन में पढ़ाते हैं या कुछ और काम करते हैं, आपको ऑनरेरियम मिलता है, तो आपको जो पेमेंट होता है वो पेमेंट TDS काटने के बाद होता है। Of course there are certain conditions कि कितना आपको पेमेंट करेगा उसके हिसाब से वो काटेगा, लेकिन जब भी वो TDS काटेगा, it means that would be the part of advance tax paid by you.